जय हिंद, बहुत बहुत स्वागत आप सभी का आज की इस आपके अक्टूबर मंथ की करंट अफेयर की क्लास में। आज की क्लास आप सभी Defence Aspirants के लिए बेहद महत्वपूर्ण रहने वाली है। तो सबसे पहले आप सभी अपने कॉपी और पेन को लेकर रेडी हो जाइए, क्योंकि जितने भी पॉइंट्स, जितने भी इवेंट्स मैं आज की क्लास में आप सभी को कवर कराने जा रहा हूं, उसकी आप एक प्रॉपर नोट्स बनाते चलिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की क्लास से। और आज की क्लास में जो आपका पहला टॉपिक रहने वाला है वो आपके इंपॉर्टेंट डे से रिलेटेड है। आप जानते हैं कि ये क्लास आपकी वीकली क्लास होती है और हर वीक मैं आपके लिए सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट इवेंट लेकर आता हूं जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए बेहद इंपॉर्टेंट साबित हो। और इसी कड़ी में आज के इस वीक में जो आपका ये सेकेंड वीक है अक्टूबर मंथ का, उनमें जितने भी इंपॉर्टेंट डेज अकर हुए हैं उनकी मैं एक प्रॉपर पूरी लिस्ट लेकर आया हूं कि डेज के नेम क्या होंगे, उनको हर साल किस तारीख को मनाया जाता है, तीसरा इस बार उनका थीम क्या था, और चौथा जो सबसे ज्यादा क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि कोई भी दिवस किस संगठन या किस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा मनाया जाता है। तो ये संपूर्ण बातों का विश्लेषण हम आज की इस क्लास में करेंगे आपके इस इंडेक्स के माध्यम से। तो चलिए सबसे पहले हम वन बाय वन पढ़ेंगे और आप, आ, जब मैं इसको कवर करा लूं तो आप इसका एक स्क्रीनशॉट भी ले लीजिएगा। तो यहां पर हम देखते हैं world student day. World student day हर साल आपका कब आयोजित किया जाता है? तो वर्ल्ड स्टूडेंट डे आप जानते हैं विश्व छात्र दिवस हर साल 15 अक्टूबर को हम मनाते हैं। और इस बार इसकी थीम क्या रखी गई है तो इसको आप नोट डाउन कर लीजिए, learning for people, planet, prosperity and peace, इसकी इस बार की थीम रखी गई है। और इसको हर साल किस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा मनाया जाता है तो ये है आपका यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन, यानी कि संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा इसको मनाया जाता है। इसको आप एक बार देख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए, आप सभी जानते हैं कि जो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम हैं, जो भारत के पूर्व राष्ट्रपति थे, वर्ष 2002 से 2007 के बीच में डीआरडीओ के चेयरमैन रहे और उन्होंने मिसाइल डेवलपमेंट प्रोग्राम को किया था। उनका प्रेम, उनका स्नेह भारत के और विश्व के सभी छात्र छात्राओं से था। इस कारण से वर्ष 2010 से यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन ने वर्ल्ड स्टूडेंट डे मनाने का फैसला लिया। तो अगर आपके एग्जाम में प्रश्न आए तो आप इसका सही तरीके से जवाब दे सकें। दूसरा इवेंट हमारा रिलेटेड है international women rural women day. तो देखिए ये हर साल कब मनाया जाता है, तो ये भी आपका 15 अक्टूबर को मनाया जाता है। और इस बार इसकी थीम क्या रखी गई है, rural women cultivating good for all. ठीक है, rural women cultivating good for all रखी गई है। साथ ही साथ इसको यूएनजीए के द्वारा मनाया जाता है। ठीक है, International rural women day. और इसको भारत में हम क्या कहते हैं, तो इसको हम भारत में आपका राष्ट्रीय महिला किसान दिवस के रूप में हम वर्ष 2016 से भारत की ministry of agriculture and farmer welfare के द्वारा आयोजित करवाया जाता है। तो इसको आप देख लीजिए, international day of rural women हर साल 15 अक्टूबर को मनाया जाता है। साथ ही साथ इस बार इसकी थीम क्या थी, rural women cultivating good for good food for all. तीसरा इंटरनेशनल ई वेस्ट। ई का मतलब क्या होता है, ई का अर्थ होता है इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट, ठीक है, यानी कि जो भी हम इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट्स यूज करते हैं जब वो यूजफुल नहीं रहते हैं तो वो क्या बन जाते हैं, ई वेस्ट बन जाते हैं। इस कारण से हमें अपनी प्रकृति को बचाने के लिए और लोगों को अवेयर करने के लिए इंटरनेशनल ई वेस्ट डे मनाते हैं 14 अक्टूबर को हर साल। और इस बार इसकी थीम रखी गई है consumer is the key of circular economy, consumer is the key of circular economy. अब कौन सी संस्था इसको हर साल 14 अक्टूबर को मनाती है, तो ये है आपकी डब्ल्यू ट्रिपल ई फोरम, ठीक है। फिर आपका आते हैं अगले इवेंट पे आपके, तो ये है world standard day of international standard day, ठीक है, हर साल 14 अक्टूबर को मनाया जाता है। थीम कुछ बड़ी है और ये है standard for sustainable development goals, shared vision for a better world, okay. और इसको जो है आपका इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर स्टैंडर्डाइजेशन के द्वारा मनाया जाता है। ये उतनी अहम नहीं है, फिर भी आप जानते रहिए कि इस वीक में कौन-कौन से इंपॉर्टेंट डे अकर हुए हैं। International day of girl child most important, और क्वेश्चन आपके एग्जाम में यहां से बन सकता है। ये हर साल आपके 11 अक्टूबर को मनाया जाता है और इस बार इसकी थीम रखी गई है डिजिटल जनरेशन आवर जनरेशन, यानी कि डिजिटल जनरेशन आवर जनरेशन, डिजिटलीकरण ही हमारे इस बार का युग है ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी का। और शिक्षा दीक्षा जो भी हो, और ज्यादातर जो आपका एजुकेशन को सेंट्रिक हो वो गर्ल्स के लिए हो। फिर international postal day, international postal day को हर साल आपका 10 अक्टूबर को मनाया जाता है और इसको भारत सरकार मनाती है। इस बार इसकी कोई भी थीम नहीं रखी गई है। हिंदी में इसको क्या कहते हैं, राष्ट्रीय डाक दिवस कहा जाता है। और लास्ट में हम आएंगे वर्ल्ड पोस्ट डे, तो देखिए इसको 9 अक्टूबर को मनाया जाता है, ठीक है। इसकी इस बार थीम इनोवेट टू रिकवर है और इसकी संस्था है यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन, जिसका हेडक्वार्टर बर्न स्विट्जरलैंड में स्थित है। तो आपने देखा इस टेबल के माध्यम से कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट डे इस बार अकर हुए हैं, ठीक है, क्योंकि इंपॉर्टेंट डे से रिलेटेड एक क्वेश्चन आप सभी के एग्जाम में आता है, जरूर आता है। अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट इवेंट पे और नेक्स्ट इवेंट जानते हैं आपका किस टॉपिक से रिलेटेड है। तो यहां पर देखिए नेक्स्ट इवेंट आपका मिलिट्री एक्सरसाइज से संबंधित है और ये मिलिट्री एक्सरसाइज कौन सी है तो यहां पर हम जानते हैं, और ये है आपकी अजय वॉरियर, ठीक है।
आप सभी के एग्जाम में लगभग दो से तीन प्रश्न मिलिट्री एक्सरसाइज से संबंधित रहते हैं, तो आप जितने भी एक्सरसाइज भारत से रिलेटेड है उनको आप जानते रहिए। अब हम पढ़ेंगे एक्सरसाइज अजय वॉरियर के बीच कि ये किन दो देशों के बीच कंडक्ट किया जाता है। तो द सिक्स्थ एडिशन, हिंदी वाले हिंदी में पढ़ लें, the sixth edition of India UK यानी कि भारत और यूनाइटेड किंगडम के बीच एक ये ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है जिसको, जिसका ये छठवां संस्करण है एक्सरसाइज अजय वॉरियर। उसको इस बार चौभाटिया उत्तराखंड में मनाया जा रहा है, ठीक है। तो अगर आपसे प्रश्न पूछ ले कि अजय वॉरियर एक्सरसाइज जो कि अभी हाल ही में अक्टूबर महीने में कंडक्ट की गई है उसको कहां पर आयोजित किया गया, तो यह है आपके उत्तराखंड में इसको मनाया गया है, ठीक है, चौबाटिया में। The exercise is an part of initiative to develop interoperability and sharing expertise with friendly foreign nations. तो देखिए, किसी भी एक्सरसाइज के मनाने का मुख्य उद्देश्य ये होता है कि दोनों सेनाएं आपस में सहयोग करके इंटरऑपरेबिलिटी को बढ़ा सकें और अपने ऑपरेशन लेवल को किसी भी टास्क को फुलफिल करने के लिए वो सक्षम बन सकें। तो अजय वॉरियर जो आपकी एक्सरसाइज है वो भारत और यूके की आर्मी के बीच होती है और इस बार इसका छठवां संस्करण था जो कि उत्तराखंड भारत में आयोजित किया गया। आगे बढ़ें इसी प्रकार से अपने दूसरे इवेंट पे और जानते हैं कि दूसरा इवेंट आपका किससे संबंधित है। तो आप जानते हैं विश्व की सबसे पावरफुल ग्रुप की पावरफुल एक्सरसाइज नेवल एक्सरसाइज जिसका नाम है मालाबार युद्धाभ्यास। इस बार मालाबार युद्धाभ्यास का दूसरा संस्करण आपके बे ऑफ बंगाल में आयोजित किया गया है, जिसमें क्वाड देशों की नौ सेनाओं ने पार्टिसिपेट किया। अब ये क्वाड देश क्या है, तो देखिए आप जानते हैं कि क्वाड कंट्रीज यानी कि क्वाड्रिलेटरल से क्वाड बना है जिसमें आपके फोर कंट्रीज आती हैं। पहला आपका अमेरिका, दूसरा भारत, तीसरा जापान और चौथा आपकी ऑस्ट्रेलिया। जापान ने इस मालाबार एक्सरसाइज को वर्ष 2015 से एक बार फिर से ज्वाइन किया और 2020 से इसमें मालाबार युद्ध अभ्यास में रॉयल ऑस्ट्रेलिया नेवल फोर्स भी पार्टिसिपेट करती है। अब कुछ हाइलाइट्स हम देख लेते हैं और ये एक्सरसाइज आपके एग्जाम में जरूर जरूर से ही आएगी, ठीक है। तो अच्छे से देखिए, पढ़िए और नोट्स बनाइए। Maritime forces from Australia, India, Japan and the America begin phase second of exercise Malabar in the Bay of Bengal. तो पहले आप नोट कर लीजिए कि इसको बंगाल की खाड़ी में आयोजित किया गया है। हिंदी वाली भी अभी मैं आपको पीडीएफ दिखा दूंगा, ठीक है, अगली स्लाइड में। सबसे पहले इसको आप पढ़ लीजिए। The US Navy hosted by this year. अब इस साल इस अभ्यास को किसके द्वारा होस्ट किया गया है, तो अमेरिका के द्वारा इस बार होस्टिंग की गई है।
जिसमें अमेरिका की तरफ से बहुत सारी आपकी शिप्स शामिल थी। साथ ही साथ Royal Australian Navy, Indian Navy, Japan Maritime Self Defence Forces and US Maritime Forces are also involve in this exercise. अब भारत की तरफ से अगर हम देखें तो इंडियन नेवी ने राजपूत क्लास की गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर को इसमें शामिल किया, साथ ही साथ आईएनएस रणविजय इसमें शामिल हुई, शिवालिक क्लास की मल्टी रोल स्टील फ्रिगेट शामिल हुई, आईएनएस सतपुड़ा इसमें शामिल हुई, साथ ही साथ P eight I marine patrol aircraft शामिल हुआ। तो भारत की तरफ से जितने भी मुख्य आधुनिक लड़ाकू विमान थे, लड़ाकू युद्धपोत थे और लड़ाकू एयरक्राफ्ट थे, इस एक्सरसाइज में उन्होंने पार्टिसिपेट किया। और इस एक्सरसाइज को इस बार अमेरिका के द्वारा होस्ट किया गया है, जो कि बे ऑफ बंगाल में आयोजित करवाया गया था। और ये मालाबार एक्सरसाइज का आपका दूसरा एडिशन था। ठीक है, यहाँ पे आपका हिंदी में है तो हिंदी वाले हिंदी में देख लें, स्क्रीनशॉट ले लें। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हमारे देश से संबंधित महारत्न कंपनियों से संबंधित सबसे इंपॉर्टेंट खबर, अभी भारत सरकार के द्वारा पीएफसी, आप देख पा रहे हैं PFC power finance corporation limited को महारत्न का दर्जा दे दिया गया है। अब ये महारत्न स्टेटस किसको दिया जाता है, भारत में कितनी कंपनियां महारत्न लिस्ट में शामिल हैं, हम इन सभी बातों का अध्ययन अभी करने जा रहे हैं। तो अच्छे से देखिए, समझिए। The government of India has accorded Maharatna status to the state-owned Power Finance Corporation Limited PFC को दिया गया है। The new status will give PFC greater operational and financial autonomy. PFC incorporated in 1986 as an Indian financial institution. ठीक है, ये एक तरीके से भारत की एक वित्तीय वाणिज्य वाली कंपनी थी। 1986 में इसका गठन किया गया था। ये एक स्टेट ओन्ड कंपनी है और इसको अभी भारत सरकार के द्वारा महारत्ना का स्टेटस प्रोवाइड कर दिया गया है, जिससे अब इसकी और भी शक्तियां बढ़ जाएंगी। तो इसका हेडक्वार्टर देख लेते हैं, तो नई दिल्ली में है। इसकी स्थापना 16 जुलाई 1986 में की गई थी और अभी इसके तात्कालिक चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर कौन है, तो ये हैं आपके रविंद्र सिंह ढिल्लो, रविंद्र सिंह ढिल्लो। तो इसको भी आप देख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। उसके बाद हम अब जानेंगे कि भारत में कौन-कौन सी महारत्न कंपनियां शामिल हैं। तो ये देखिए, मैं आपके लिए एक, आ, सभी लिस्ट महारत्न कंपनीज की लेकर आया हूं, जिसको आप देखिए और समझिए। पहले आप मेरे साथ पढ़ लीजिए, तभी आप इसको आसानी से जान पाएंगे। अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए कि भारत में कितनी कंपनियों को महारत्न का स्टेटस दिया गया है, तो टोटल ये है आपकी Ten plus eleven, ten plus one equal to eleven, ठीक है। पहले 10 थी, अब एक और शामिल हो गई है जिसका क्या नाम है, PFC, power finance corporation limited, ठीक है। अब कौन-कौन सी कंपनियां इसमें शामिल हैं, तो देखिए BHEL जिसको भारत हैवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड कहते हैं, फिर IOCL जहां पे आप पेट्रोल भराते हैं, डीजल भराते हैं, ठीक है, Indian oil corporation limited, SAIL सबसे मुख्य हमारी महारत्न कंपनी, और इससे संबंधित आपके एग्जाम में जो है क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। फिर एनटीपीसी, अभी आप देख रहे हैं कि कोयले का क्राइसिस हो गया, कोल क्राइसिस हो गया, तो एनटीपीसी के पावर प्लांट में ही आपका ये जो भी बिजली निर्मित की जाती है। फिर ONGC, oil and natural gas corporation, CIL, coal India limited, GAIL, बहुत ही इंपॉर्टेंट आपकी अथॉरिटी है, एग्जाम में इससे संबंधित प्रश्न भी पूछे जाते हैं। BPCL, Bharat petroleum corporation limited, okay, HPCL, Hindustan petroleum corporation limited, जहां पे हम सभी अपने गाड़ियों का पेट्रोल डीजल भराने जाते हैं, तो ये है आपकी। फिर पावर ग्रिड कॉर्पोरेशन लिमिटेड, जिसको पावर ग्रिड कॉर्पोरेशन लिमिटेड कहा जाता है। तो 10 कंपनियों की लिस्ट यहां पर दी गई है और 11वीं कंपनी कौन बन गई है, PFC, power finance corporation, okay. अब हम जानेंगे कि ऐसी कौन सी कंपनियां होती हैं और उनकी एलिजिबिलिटी क्या होती है कि वो महारत्न के लिस्ट में शामिल हो जाती हैं, और भारत में सिर्फ 11 कंपनियां ही क्यों महा, आ, महारत्ना स्टेटस में शामिल हैं। तो सबसे पहले हम क्राइटेरिया और एलिजिबिलिटी देखते हैं। तो सबसे पहले उस कंपनी को क्या होना चाहिए, must have a Navratna status. तो भारत में भारत सरकार के द्वारा तीन स्टेटस मेनली प्रोवाइड किए जाते हैं, पहला महारत्न, दूसरा नवरत्न, तीसरा मिनी रत्न। यानी कि किसी कंपनी को कम से कम तो नवरत्न का स्टेटस प्राप्त होना चाहिए। दूसरा, must be listed on Indian stock exchange, यानी कि आईएसई में उसको शामिल होना चाहिए इंडियन स्टॉक एक्सचेंज में with minimum prescribed public sharing holding under SEBI regulation. SEBI के द्वारा, security exchange board of India के द्वारा जितने भी रेगुलेशन दिए गए हैं उस रेगुलेशन को उसको पालन करना चाहिए। तीसरा, an average annual net profit after tax of more than 5000 crore during last 3 years. तो देखिए नेट प्रॉफिट पिछले 3 सालों में उसका कितना होना चाहिए, लगभग 5000 करोड़ रुपए। और ये सभी रिक्वायरमेंट, ये सभी क्राइटेरिया पीएफसी ने पूरा किया, इस कारण से वो नवरत्न से महारत्न बन गई है। चौथे नंबर पे आपका उसका टर्नओवर जो है एनुअल 25,000 करोड़ का होना चाहिए, ठीक है। और the average annual net worth 15,000 crore rupees for 3 years must bear global presence international operations, ठीक है। तो ग्लोबल प्रेजेंस होना चाहिए, एमएनसी होनी चाहिए, यानी कि मल्टीनेशनल टास्किंग वर्क वो करे। और अगर किसी कंपनी की ये सभी क्राइटेरिया हैं तो वो महारत्न में शामिल हो जाएंगी। और अभी भारत में टोटल 11 महारत्न कंपनियां हैं, ओके।
आगे बढ़ें अब, और आगे बढ़ बढ़ के हम नेक्स्ट इवेंट जानते हैं। तो नेक्स्ट इवेंट आपका एक 2021 मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स से रिलेटेड है, यानी कि एक अभी पॉवर्टी गरीबी से रिलेटेड आपका इंडेक्स जारी किया गया है। सबसे पहले हम हिंदी में ही देख लेंगे क्योंकि हिंदी वाले यूजर्स हमारे यूट्यूब पर ज़्यादा होते हैं, ओके, कि आपको किसी भी तरीके की परेशानी ना हो, इसीलिए ये जो क्लास है इंग्लिश एज वेल हिंदी दोनों में ही चलाई जाती है। अभी एक नया रिपोर्ट साम-, सामने आया है मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स। अब जानते हैं कि इसमें भारत की रैंकिंग क्या है और इस रिपोर्ट में क्या खास बातें कही गई हैं। तो यहां पर देखिए, बहुआयामी गरीबी सूचकांक UNDP United, United Nation Development Programme और ऑक्सफोर्ड गरीबी और मानव विकास पहल के द्वारा संयुक्त रूप से जारी किया गया है। इस रिपोर्ट में 109 विकासशील देशों में बहुआयामी गरीबी पर अनुमान प्रदान किया गया है और इसमें 2009 से लेकर 2020 का सर्वेक्षण किया गया है। इनमें 26 कम आय वाले देश, 80 मध्यम आय वाले देश और 3 उच्च आय वाले देश शामिल हैं। सूचकांक 3 समान भरित आयामों में विभाजित 10 संकेतकों में प्रत्येक व्यक्ति के अभाव को मापता है। देखिए इस रिपोर्ट में क्या कहा गया है कि इसमें 109 देशों को शामिल किया गया, जिसमें बताया गया कि अभी भारत में, अभी जो है पूरे विश्व में जो है 109 में 5.9 अरब लोग रहते हैं, ठीक है, और इसमें 1.3 अरब लोग आपके मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी के शिकार हैं। फिर लगभग आधे 18 वर्ष से कम आयु के बच्चे हैं, यानी कि न्यूट्रिशन की कमी सबसे ज्यादा है। लगभग 8.2% 60 या उससे अधिक आयु वाले लोग हैं। अब आपका प्रश्न होगा कि सर ये मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स क्या होता है? तो देखिए, गरीबी का अर्थ ये नहीं कि मेरे पास पैसा नहीं तो मैं गरीब हूं। गरीब जबकि मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी जो इंडेक्स जारी किया गया है उसका मेन फोकस ये है कि गरीबी किन किन कारणों से और किन किन क्षेत्रों में हो सकती है। हो सकता है कि मेरे पास बहुत पैसा हो और मैं किसी क्षेत्र में रहता हूं और उस क्षेत्र में एजुकेशन का अभाव हो, तो ये भी अभाव को ही तो गरीबी कहते हैं। और तो मैं कह सकता हूं कि हमारे क्षेत्र में जो है आपके एजुकेशन का अभाव है, यानी कि पॉवर्टी किस कारण से है, एजुकेशन से रिलेटेड है। दूसरा आपका मान लीजिए हेल्थ केयर सेक्टर की, अ, फैसिलिटी नहीं है तो वो भी गरीबी में आई। अगर सिक्योरिटी नहीं है तो वो भी मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी में आता है। तो हर क्षेत्रों को इसमें शामिल किया गया है और फिर ये रिपोर्ट आपकी तैयार की गई है। तो अगर आपसे प्रश्न पूछ लिया जाए कि इस रिपोर्ट को किसके द्वारा तैयार किया गया है, तो आप देख लीजिए यूएनडीपी साथ ही साथ Oxford poverty and human development initiative के द्वारा इसको तैयार किया गया, जिसमें कुल 109 देशों को शामिल किया गया और बताया गया कि इसमें 5.9 अरब लोगों को कवर किया गया, जिसमें 1.3 आपके लोग जो हैं किसमें शामिल हैं? पॉवर्टी, मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी में शामिल है। ठीक है, तो पॉवर्टी इंडेक्स से भी जुड़ी खबरें और आपकी क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछी जाती हैं। ठीक है, और अगर हम भारत के पर्सपेक्टिव से देख लें तो यहाँ पर आप देखिए, भारत में छह बहुआयामी लोगों में से पांच निचली जनजातियों की जातियां हैं। तो भारत भी, भारत को भी इसमें शामिल किया गया, जो कि सबसे चिंता वाली बात है। और अभी हाल ही में ग्लोबल हंगर इंडेक्स जारी किया गया, जिसमें भारत की पोजीशन छः सात पायदान पीछे जा चुकी है और भारत की पोजीशन 101 हो गई है। तो इस कारण से हंगर इंडेक्स में, पॉवर्टी इंडेक्स में भारत पीछे चल रहा है। और इस बार तो ऐसा हो गया कि हम आपके पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश से भी पीछे जा चुके हैं। ठीक है, क्योंकि कोरोना आ गया था, हमारी इकोनॉमी पर सबसे ज़्यादा प्रभाव डाला और भारत की अभी भी 28% ऐसी आबादी जो कि आपके गरीबी रेखा के नीचे जीवन यापन करती है, जो कि अपने में, अपने में सबसे एक अहम बात है जिसको हमको एड्रेस करना चाहिए। अब हम चलते हैं अपने क्विज की तरफ। अभी आपने जितना पढ़ा उससे संबंधित प्रश्न आपसे मैं पूछने जा रहा हूं। तो चलिए पूरी कोशिश करिए आप कि इस क्विज का आप सही तरीके से जवाब दे सकें। तो यहाँ पे प्रश्न है, प्रश्न अच्छे से पढ़ लीजिए आप। Which of the following statement is wrong? निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? The theme of International Day of the Child is digital generation our generation. दूसरा, exercise Ajay Warrior is held between India and France. तीसरा, multi dimensional poverty index report 2021 was jointly released by UNDP and the Oxford Poverty and Human Development Initiative. और fourth option, in India there are total 11 Maharatna company. Bharat में टोटल आपकी 11 महारत्न कंपनियां हैं। तो ये चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। अब आपको बताना है कि इनमें से कौन सा कथन आपका जो है गलत है। मेरे ख्याल से अगर आपने अच्छे से पढ़ा होगा तभी आप इसका प्रॉपर जवाब दे पाएंगे। सभी बच्चे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए कि इसका आपका करेक्ट आंसर क्या है। तो चलिए अब हम जानेंगे कि इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या होगा। तो पहला स्टेटमेंट तो आपका सही है, इंटरनेशनल गर्ल चाइल्ड डे की इस बार की theme digital generation our generation रखी गई, जो कि बिल्कुल ही सही है। दूसरा स्टेटमेंट क्या कह रहा है, अजय वॉरियर एक्सरसाइज भारत और फ्रांस के बीच में कंडक्ट की जाती है, जो कि बिल्कुल भी गलत है, क्योंकि ये एक्सरसाइज आपकी भारत और यूके के बीच कंडक्ट की जाती है, जिसका इस बार छठवां संस्करण आपके उत्तराखंड में आयोजित किया गया था। तो इस प्रकार से ऑप्शन बी आपका सही है, यानी कि ये ऑप्शन आपका गलत है। ठीक है, तो क्वेश्चन वन का आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाता है, ऑप्शन बी। इसी प्रकार के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। आप अच्छे तरीके से अपने नोट्स को प्रिपेयर करिए, तभी आप बेहतर कर पाएंगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीक में। तो अभी के लिए जय हिंद and wish you all the best.